नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका हमारे हिंदी साहित्य चैनल में। और जैसा कि आप सभी जानते हो, हम एक नए विषय के साथ आपके सामने प्रस्तुत होते हैं। वैसे ही आज हम 18 अगस्त का इतिहास आपके सामने लाए हैं और विश्व की महत्वपूर्ण जानकारी आपके सामने साझा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो 18 अगस्त का जो इतिहास रहा तो 1800 ईस्वी में जो है लॉर्ड वेलेजली के द्वारा कलकत्ता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना जो है वो की गई थी। ठीक है तो 1800 ईस्वी में जो है लॉर्ड वेलेजली के द्वारा कलकत्ता में fort fort William William college की जो है वो स्थापना की गई थी। फिर अट्ठारह सौ अड़सठ में फ्रांस के खगोलविद पियरे जैनसीन ने हीलियम की खोज की और अट्ठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में कैरिबियाई द्वीप मार्टिन्यूक्यू मार्टिन्यूक्यू में चक्रवर्ती तूफान से जो है सत्तर सात सौ लोगों की जो है वो मौत हुई थी। फिर उन्नीस सौ उनचास में हंगरी ने संविधान अंगीकार किया और 1945 में सुकर्णो ने इंडोनेशिया के प्रथम राष्ट्रपति के तौर कामकाज की जो है वो शुरुआत की थी। तो यह जानकारी भी आपको याद रखनी है। चलिए अगले बिंदु पर चलते हैं और देखते हैं और क्या जानकारी हमको प्राप्त होती है। तो अगला बिंदु भी हमारे सामने आ चुका है। तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में जो है पश्चिम बंगाल के खड़गपुर में भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान की जो है वो स्थापना हुई थी। तो यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, फिर उन्नीस में अमेरिका में जेम्स, उन्नीस में जो है अमेरिका में जेम्स मेरिडिथ मिसिसिपी विश्वविद्यालय से स्नातक करने वाला पहला अश्वेत व्यक्ति जो है वो हुआ था।
अमेरिका मैरिड।
तो अश्वेत व्यक्ति जो है वो उसने अमेरिका में जो है जेम्स मेरिडिथ मिसिसिपी विश्वविद्यालय से जो है उन्नीस में जो है स्नातक किया था। फिर उन्नीस सौ बयासी में सोवियत संघ द्वारा एक महिला अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष स्टेशन सैल्यूत सेवन के लिए जो है वो भेजी गई थी उन्नीस सौ बयासी में। और 1999 में तुर्की में भूकंप से लगभग पैंतालीस हज़ार लोगों की मौत जो है वो हो गई थी। और 2000 ईस्वी में इंग्लैंड ने वेस्ट इंडीज़ को हराकर दो दिन में जो है टेस्ट जीतने का इतिहास जो है वो रचा था। ठीक है तो 18 अगस्त 2000 ईस्वी में जो है इंग्लैंड ने वेस्ट इंडीज़ को हराकर जो है दो दिन में टेस्ट जीतने का जो है इतिहास जो है वो रचा था। तो यह भी आपको याद रखना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं और अगले बिंदु पर भी ध्यान देते हैं। उच्चारण में थोड़ी गलतियाँ हैं मित्रों, मैं हर वीडियो में बताता हूँ, क्योंकि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो एकदम से नहीं बोले जाते, उनको तोड़ तोड़ कर पढ़ना होता है, इतने में जो है वो काफ़ी समय लग जाता है, इसलिए तो लिखा हुआ आपके सामने रहता है, असुविधा के लिए हमें खेद है, ठीक है। चलिए 2006 में जो है बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति एच एम इरशाद को विशेष अदालत ने भ्रष्टाचार के मामले में जो है वो बरी किया था, तो यह भी आपको याद रखना है। फिर 2007 में विवादास्पद ब्रिटिश गायिका लिली एलन के अमेरिका में घुसने पर प्रतिबंध जो है वो लगा था, तो यह भी आपको याद रखना है। फिर 2008 में उत्तर प्रदेश में मायावती सरकार ने छठे वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की जो है वो घोषणा की थी, ठीक है। तो 18 अगस्त 2008 में उत्तर प्रदेश में मायावती सरकार ने छठे वेतन आयोग की सिफारिशों को लागू करने की जो है वो घोषणा की थी। इसी तरह 18 अगस्त 2008 में पाकिस्तान के राष्ट्रपति परवेज मुशर्रफ ने महाभियोग की आशंका के बीच जो है वो इस्तीफा दिया था, ठीक है 2008 में। फिर 2012 में जो है नाटो के हवाई हमले में अफ़गानिस्तान के कम से कम तेरह आतंक, आतंकवादियों की जो है वो मौत हुई थी, ठीक है। तो 18 अगस्त 2022 में नाटो के हवाई हमले हमले में अफ़गानिस्तान के कम से कम तेरह आतंकवादियों की मौत हुई थी। तो यह बिंदु भी आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं और अगला बिंदु भी हमारे सामने आ चुका है। इस बिंदु में हम 18 अगस्त को जिन व्यक्तियों ने जन्म लिया उनके बारे में चर्चा करेंगे। तो उन्नीस में गीतिका जाखड़ भारत की प्रसिद्ध महिला पहलवान हैं। इनका जन्म जो है 18 अगस्त उन्नीस को हुआ। फिर उन्नीस सौ उनसठ में निर्मला सीतारमण भारतीय जनता पार्टी की प्रसिद्ध महिला हैं, ठीक है। तो इनका जन्म भी जो है 18 अगस्त उन्नीस सौ उनसठ को हुआ था, ठीक है। और वित्त मंत्री हैं निर्मला सीतारमण।
फिर 18 अगस्त 1938 में बी एम हेगड़े एक हृदय रोग विशेषज्ञ, पेशेवर शिक्षक और लेखक हैं। तो इनका जन्म भी जो है 18 अगस्त 1938 को हुआ। फिर जो है 1900 ईस्वी में जो है विजय लक्ष्मी पंडित भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू की बहन तथा महिला स्वतंत्रता सेनानी थी। तो जो विजय लक्ष्मी पंडित थी, वह जवाहरलाल नेहरू की जो है वो बहन थी। इनका जन्म भी 18 अगस्त 1900 ईस्वी में हुआ था। फिर 18 अगस्त 1936 में गुलजार प्रसिद्ध गीतकार, कवि और फ़िल्म निर्देशक हैं। इनका जन्म भी जो है वो 18 अगस्त 1936 को हुआ था। ठीक है तो सारी महत्वपूर्ण जानकारी हैं। ठीक है तो यह आपको याद रखनी है। चलिए आगे चलते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं। चलिए, फिर अट्ठारह सौ छियानवे में शिवानंद बाबा भारत के ऐसे व्यक्ति हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि उनकी उम्र 126 साल है। तो इनका जन्म भी 18 अगस्त अठारह सौ छियानवे को हुआ था। फिर 18 अगस्त अठारह सौ बहत्तर में विष्णु दिगंबर पलुस्कर प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक हैं। इनका जन्म भी 18 अगस्त अठारह सौ बहत्तर में हुआ। 18 अगस्त 1923 में ए वी तारापोरे परमवीर चक्र से सम्मानित भारतीय सैनिक हैं। इनका जन्म भी 18 अगस्त 1923 को हुआ। फिर 18 अगस्त 1700 ईस्वी में बाजीराव प्रथम मराठा साम्राज्य का महान सेनानायक जो बालाजी विश्वनाथ और राधाबाई का बड़ा पुत्र था तो इनका भी जन्म जो है 18 अगस्त 1700 ईस्वी में हुआ था। ठीक है तो सारे बिंदु आपको याद रखने हैं। चलिए आगे चलते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं और क्या हमको जानकारी मिलती है। तो 1734 में राघोबा पेशवा बाजीराव प्रथम का द्वितीय पुत्र जो एक कुशल सेना नायक था, उसका नाम क्या था? तो राघोबा, ठीक है तो इनका जन्म 18 अगस्त 1734 को हुआ था। फिर 18 अगस्त अठारह में पंडित विष्णु दिगंबर महाराष्ट्र के प्रसिद्ध नेत्रहीन संगीतज्ञ हैं। तो इनका जन्म भी जो है 18 अगस्त को हुआ था, यह भी आपको याद रखना है। चलिए मित्रों, अब हम बात करेंगे अगले बिंदु में जिन व्यक्तियों का 18 अगस्त के दिन निधन हुआ। तो उसमें पहले हैं 1227 में चंगेज खां का निधन हुआ था 18 अगस्त के दिन। फिर 18 अगस्त 1945 में सुभाष चंद्र बोस जो स्वतंत्रता सेनानी हैं, ठीक है, और इन्होंने जो है आज़ाद हिंद फौज की जो है स्थापना की थी, तो इनका जन्म भी 18 अगस्त 1945 को हुआ। फिर 18 अगस्त उन्नीस में वसंतराव नाइक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के राजनीतिज्ञ थे, इनका निधन भी 18 अगस्त उन्नीस को हुआ। फिर 18 अगस्त 1990 में श्री नारायण चतुर्वेदी हिंदी के साहित्यकार तथा सरस्वती पत्रिका के संपादक रहे, तो इनका निधन भी 18 अगस्त 1990 में हुआ। फिर 18 अगस्त 2018 में कोफी अन्नान अन्नान संयुक्त राष्ट्र संघ के सातवें महासचिव थे, तो इनका निधन भी 18 अगस्त 2008 को 18 को हुआ था। तो यह सारी जानकारी आपको याद रखनी है। अब हम बात करेंगे अगले बिंदु में कि 18 अगस्त को जो है वो कौन सा उत्सव जो है अंतर्राष्ट्रीय दिवस जो है वो मनाया जाता है। तो अफ़गानिस्तान का जो स्वतंत्रता दिवस है वो 18 अगस्त को मनाया जाता है। ठीक है, तो हम यहीं पर अपने अध्याय को विराम देते हैं और आपसे कहना चाहते हैं कि अगर आपने हमारे हिंदी साहित्य चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हिंदी साहित्य चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। मित्रों, फिर मिलूँगा इसी तरह के वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार मित्रों, धन्यवाद।